अब दोस्तों नमस्कार यादा गोट फार्म में आप सभी दोस्तों का स्वागत हैं मैं बिल्कुल ठीक हूँ और आसा करता हूँ कि आप लोग बिल्कुल ठीक हूँगे आप लोग देख सकते हैं यह जो पठिया है कितने दिन की है यह हिट में आई है इसके बारे मैं पूरा इस बीडियो में बताने वाला हूँ और साथ में भी बताने वाला हूँ कि देशी बकरी जो है उसको कितने दिन पर क्रस करना चाहिए उसका उमर कितना हो तो क्रस कराएं ताकि आपकी जो बच्चे आएं स्वास्त हैं और आपकी बकरी भी स्वास्त रहे गाव में दो चार जो किसान रखते हैं वो ज्यादा तर ये गलती करते हैं कि जब पठिया हीट में आती है ताभी उसको क्रस्ट करादेते हैं इसका नतीजह होता है कि जो पठिया का सरीर का जो स्रिष्टी होना चाहिए जो तागरा जैसे को पाना пойд नहीं हो पाती है और कमजूर रहे जाती है और बाद में जब बच्चा देती है तो बिल्कुल उसका बच्चा भी कमजोर ही पैदा लेता है और उसके बाद जब बकरी दूद पर आती है तो उसको दूद भी नहीं होता है क्योंकि उसका उमर बहुत कम रहता है शरीर उतना बारा नहीं हुआ रहता है इसलिए उसका दू दूद नहीं मिलने के कारण बच्चे कुपोसन के सिकार हो जाते हैं और जो बच्चते भी हैं उनको बढ़ने में यानि बढ़ा होने में बहुत समय लग जाता है और उतना नहीं बढ़ पाते हैं जितना की एक बखरे को बढ़ना चाहिए जिस बखरी का बच्चा अगर कुपोसन का सिकार हो जाएगा और उसको भड़पूर मतरा में दूद नहीं मिल पाएगा तो जो बढ़ेगा तो काने का मतलब है कि वोजन उसका 25 किलो अगर स्वास्त बखरे का होना चाहिए और जो बखरी दूद देती है उसका होना चाहिए उ इस पठिया को हम सही समय से क्रस कराते हैं उसका जो बच्चा आता है वो भी स्वस्त आता है और जो बखरी है वो भी स्वस्त राती है क्योंकि जो बखरी है अगर सही समय से क्रस हुई रहेगी तो जो उसका दूद है दूद के बरहत्री ज्यादा रहेगा और बच्चे को भ पठिया का जो भी समय है मानली जे चार या पांच या च्छे महिने में देशी बकरी के बाच्चा हिट में आ जाती है लेकिन हमें चाहिए कि उसका सही समय क्या है और सही समय पर करश कराएं उसकी जयनकारी अब हम इस वीडियों आप दोस्तों को देने वले हैं देशी पठिया जब हिट में आती है तो उसका हिट में आने का समय जादा तर दिखा गया है कि पांच या च्छे महिना की होती है तो हिट में आना चालू हो जाता है लेकिन हमें चाहिए कि जब पठिया आठ या दस महिना के भीतर का उम्र हो जाए पठिया का तब ही पठिया क में आती है तो पठिया को कुरस कराने से पहले ये देख लेना है कि मौसम कौन सा है जब पठिया बच्चा देती है तो किस मौसम बच्चा देती है तो ऐसे मौसम में क्रस कराना है कि जब पठिया आपकी बच्चा दे तो ठंड का मौसम नहीं हो तभी जाके आपके बच्चे स बहुत कम हो जाता है तो यह सब बात अगर ध्यान दे के आप पठिया को कुरस कराते हैं तो इसमें आपका ज्यादा फायदा है अब बात कर लेते हैं कि जो देशी बकडी की बच्चा है वो कितने दिनों में हिट में आती है तो ऐसे मानना है सभी लोगों का सभी दोस्तों का यही मानना है कि पांच या छे महिने के अंदर में देशी बकडी की जो बच्चा है हिट में आ जाती है लेकिन आप लोग बिश्वास नहीं कीजिएगा आप लोग लाइव देख रहे हैं ये पठिया मात्र दो महिने की है और ये हिट में आ चुकी है मेरा भी इतना उम्र हो गया लेकिन मैं भी आज तक नहीं देखा था और नहीं जानता था कि दो महिने के पठिया भी हिट में आ जाती है क्योंकि इस पठिया को मैं पकर के लाता हूँ इधर अलग हटा देता हूँ और फिर जो बकरा है उसके पास भग के बार बार जा रही है यानि कि पूरी तरह से हीट में आ चुगी है लेकिन हम इसको करस नहीं कराएंगे यहीं पेकिसान भाई जो हैं गलती करते हैं ध्यान नहीं देते हैं और पठिया जब भी हीट में आती है वो करस हो जाती है और जो बचे होते हैं या बकरी फिर बड़ा होती है वो किसी काम का नहीं होती है यह नसल उसका खराब हो जाता है तो दुद नहीं कर पाती है और बकरी का जीवन विकार हो जाता है तो उसी को बोलते हैं कि लोग खरबकरी हो गई देशी बकरी खरबकरी है इसी बात का ध्यान देना ह और गर करना है कि पठीया को सही समय से करस कराएं, बाइसको अभी करस नहीं कराऊंगा, जो इसके साथ में जो बकरा है, वो अंडूल नहीं है, इस बकरे का बध्यकरन हो चुका है, इसलिए मैं छोड़ा हूँ, पठीया को लेकिन फिर ये भग के चली जाती है, तो परसान होक यहरु बकड़े के पास रहेगी और भगेगी नहीं यह पूरा त्रा पॉंच डुला रही है और इसके पास नहीं रहा रही है पूरी तरह ही तो अगर वीडियो देखते देखते आप दोस्ते यहां तक पहुंचिए गया हैं तो कम से कम वीडियो को लाइक कर लिजिए क्योंक लाते रहते हैं तो आज के लिए बस इतना ही फिर मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए आप लोग अपना ध्यान रखें धन्यवाद मित्रों